प्रदेश में आप कहते हैं कि गुंडे नहीं हैं, तो ये गुंडे नहीं है तो और क्या है? बाबा योगी आदित्यनाथ अपनी जात और बिरादरी जो पंद्रह परसेंट समाज के लोग हैं, अभी एक, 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 चौवालीस अब प्रोफेसर बना दिया गोरखपुर में, हिंदू काशी हिंदू विश्वविद्यालय में प्रोफेसर कौन लोग हैं, हाई कोर्ट में कौन लोग हैं, और भारत सरकार के सचिवालय में जिनको बड़ा यादवों पर प्रहार होता है, आप पता कर लो कि एक भी सचिवालय में सचिव हो, आखिर क्यों नहीं है? हमारी नौकरी को, हमारी हकमारी को कौन खा रहा है? सवाल तो इस बात का है ना।
अधम ते अधम नारी ये पोस्टर लगाया है पूनम मौर्य ने। इन्होंने भी अपने नाम के आगे शूद्र पूनम मौर्य लिखा हुआ है। तमाम जो Samajwadi Party के नेता थे उन्होंने जो पोस्टर्स लगाए उन्होंने अपने नाम के आगे शूद्र लिखा, आपने भी लिखा। ये नाम के आगे शूद्र लिखने की अचानक से जरूरत क्यों पड़ी? क्या पहले भी आप लिखती रही हैं?
आपको याद होगा एक रमाकांत यादव जी आजमगढ़ से आपके टीवी चैनलों पर चला था, उन्होंने कहा कि मैं मुझे आज से शूद्र कहा जाए, तो उस कार्यक्रम में हम लोग भी शामिल थे। और आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। हम आज भारत में बाबा भीमराव अंबेडकर का धन्यवाद है कि उन्होंने हमको संवैधानिक अधिकार देकर ओबीसी दे दिया, ओबीसी बना दिया। लेकिन आज की जो व्यवस्था चल रही है वो तो एक तरह से कहीं ना कहीं वर्ण के हिसाब से ही चल रही है। आप बताओ हमारे पिछड़े बच्चों को वजीफा क्यों नहीं दिया जा रहा है? उन, उन्होंने क्या गुनाह किया? सवर्णों के बच्चों को वजीफा मिल रहा है, हमारे बच्चों को क्यों नहीं मिल रहा है? हमारी नौकरियों में हमारे आरक्षण को खत्म क्यों किया जा रहा है? बाबा योगी आदित्यनाथ अपनी जात और बिरादरी जो पंद्रह परसेंट समाज के लोग हैं, अभी एक, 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 चौवालीस अब प्रोफेसर बना दिया गोरखपुर में, हिंदू काशी हिंदू विश्वविद्यालय में प्रोफेसर कौन लोग हैं, हाई कोर्ट में कौन लोग हैं, और भारत सरकार के सचिवालय में जिनको बड़ा यादवों पर प्रहार होता है, आप पता कर लो कि एक भी सचिवालय में सचिव हो, आखिर क्यों नहीं है? हमारी नौकरी को, हमारी हकमारी को कौन खा रहा है? सवाल तो इस बात का है ना। और जब स्वामी प्रसाद की गर्दन काटने के लिए आप कहोगे, जब आप उनकी सुपारी लोगे, बाबा के रूप कैसे बाबा हो? ये समृद्ध परंपराएं हैं, भारत एक समृद्ध परंपरा है संतों और गुरुओं की, लेकिन कैसे ये बाबा हैं? गर्दन काट दो, सुपारी ले रहे हैं आप, हत्या कर दो, जीभ काट लो, बाबा हो क्या तुम? अब ये
lucknow में एक जगह पर Ramcharitmanas की प्रतियां जलाई गईं, उस पर क्या कहेंगे?
देखिए, मैं मानती हूँ कि यह वैचारिक लड़ाई है, हिंसा से किसी भी लड़ाई को नहीं जीता जा सकता है। प्रतियां नहीं जलानी चाहिए, वो चाहे जो भी और जिसकी भी कृत्य हो। लेकिन जब आप संविधान की प्रति जलाते हो तो मैं पूछती हूँ कि भारत सरकार ने क्या कार्रवाई किया? आखिर भारत सरकार ने संविधान की प्रति को जलाने वाले उन गुंडे और मवालियों पर क्या किया? मुकदमा दर्ज किया? एनएसए के तहत कार्रवाई किया? नहीं किया ना। आखिर क्यों नहीं किया?
करना चाहिए। आपने जो उन्होंने जलाया उनके ऊपर आपने कार्रवाई किया, लेकिन जो जीभ काटने की, गर्दन काटने की सुपारी ले रहे हैं, उत्तर प्रदेश में आप कहते हैं कि गुंडे नहीं हैं, तो ये गुंडे नहीं हैं तो और क्या है? किस बात की सुपारी ले रहे हैं? इनके ऊपर एफआईआर दर्ज होनी चाहिए कि नहीं चाहिए? इनको जेल जानी चाहिए कि नहीं चाहिए?
आपके जो नेता हैं Swami Prasad Maurya, उन्होंने तो कह दिया कि Ramcharitmanas को बैन कर दिया जाना चाहिए और रोज नए नए बयान दे रहे हैं वो।
हमारे नेता आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय Akhilesh Yadav जी हैं और Swami Prasad Maurya जी माननीय, वो भी राष्ट्रीय महासचिव हमारे नेता है, लेकिन हमारे सर्वमान्य नेता माननीय Akhilesh Yadav जी हैं। ये वो, वो,
वो जैसे कह रहे हैं कि Ramcharitmanas बैन होना चाहिए।
वो, वो उनका अपना विचार है। माननीय अखिलेश, जो माननीय अखिलेश जी कहेंगे वही हमारा अपना विचार है।
आपकी क्या मांग है, आपका क्या विचार? नहीं, आपने ये जो पोस्टर लगाया है किस विचार से, किस मांग के साथ ये लगाया है?
जब माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने कहा कि मैं योगी आदित्यनाथ जी से पूछूंगा, विधानसभा चलेगी कि मैं शूद्र हूं कि नहीं हूं, क्योंकि योगी आदित्यनाथ एक पीठ से आते हैं, गोरख धाम से आते हैं और योगी हैं, इसलिए मैं उनसे पूछूंगा उसका मतलब कि मैं शूद्र हूं कि नहीं। उनका आवास गंगा जल से धुलवाया गया। कौन लोग हैं जो हम हमारे लोगों को खलनायक बनाना चाहते हैं? कौन लालू प्रसाद यादव को चारा चोर कह देता है? कौन द्वापर में Krishna को माखन चोर कह देता है? कौन माननीय Akhilesh Yadav जी को टोटी चोर कह देता है? ये हैं कौन लोग? सवाल इस बात का है। वही लोग हैं जो हमारे आरक्षण का विरोध करते हैं, जो जनगणना का विरोध करते हैं, जो पिछड़े की, पिछड़ों और दलितों की तरक्की और जो संविधान का विरोध करते हैं, वही लोग हैं, वही लोग हैं।
ये पूनम मौर्य हैं जिन्होंने ये पोस्टर लगाया, जिनका कहना है कि ये हमारी पिछड़ों की, दलितों के लिए जो अभी तक होता आया है उसके खिलाफ ये लड़ाई है, ये वैचारिक लड़ाई है और इसी को लेकर के ये तमाम पोस्टर्स जो Samajwadi Party के दफ्तर के बाहर लगाए गए थे, उसी कड़ी में आज ये पूनम मौर्य की तरफ से पोस्टर लगाया गया है। कैमरा पर्सन रोहित के साथ संतोष कुमार, UP Tak.